आज हम पढ़ेंगे Classics Math Chapter 6, Worksheet 4 Question No.1 Separate the terms of the following algebraic expression तो terms जहां भी plus और minus है समझे है वहाँ पे एक term है लेकिन multiply और divide है वहाँ पे term नहीं होता है जहां plus और minus है No.1 X square, X square में plus है यानि ये एक नया term है Minus 2xy, ये एक term है क्योंकि इसमें minus है Y square इसमें plus है यानि ये एक term है B, 5A square इसमें plus है 6AB इसमें भी plus है ये भी term है 2BA square इसमें भी minus है और 3 इसमें भी plus है तो इसमें 4 term है ऐसा ही CDEF आप इस screen पे देख सकते हैं आप वीडियो pause करके लिख सकते हैं Question No.2 Classify each of the following as monomial, binomial, trinomial और quadrinomial expression तो देखिए जहाँ भी 2 term है वहाँ पे binomial जहाँ भी 1 term है वहाँ पे monomial जहाँ भी 3 term है वहाँ पे trinomial और जहाँ भी 4 term है वहाँ पे quadrinomial तो A number में X plus Y इसमें 2 term है तो यहाँ पे हम binomial लिखेंगे B में 3 यहाँ पे सिर्फ एक term है इसलिए monomial C यहाँ पे 3 term है इसलिए trinomial ऐसे ही करके आप सारे स्क्रीन पे देख सकते हैं आप वीडियो पॉस्ट करके लिख सकते हैं Question number 3 Is 4X plus 3Y plus 2X a trinomial expression? Why not? देखिए trinomial expression होता है 3 unlike terms इसमें 3 terms है जिसमें 2 like term है 4X और 2X Like term होता है same variable with same power इसमें भी X है इसमें भी X है X का power भी 1 है इसमें भी X का power 1 है भले 2 और 4 हो उससे कोई मतलब नहीं है और minus plus लेकिन और दोनो like term को add कर देंगे तो यह एक नया term हो जाएगा और एक 3Y तो यह केवल 2 term है तो जो की binomial है इसलिए यह trinomial expression नहीं है Question number 4 Identify the like terms in the following Like term होता है same variable with same power A X square, Y square, Z square, half X square तो first और last में variable same है जो की है X और X का power 2 इसमें भी है और X का power 2 इसमें भी है वो भी same है तो जब variable same है उसका power same है तो यह दोनो like term हो जाएंगे भले यह minus में हो या plus में हो B P3QR4P अब देखें first और last में इसमें भी variable same है और variable का power same है तो यह भी like term हो जाएगा इसी तरह आप CDEFGH वीडियो पॉस करके लिख सकते हैं Question number 5 Write the algebraic expression whose terms are A 2A 3B minus 2C तो हमें क्या करना है इन सब को एक साथ लिख देना है तो हम इसे 2A plus 3B minus 2C लिख देंगे उसी तरह हम B और C को लिख देंगे आप वीडियो पॉस करके लिख सकते है Question number 6 Write two examples of each expression A Binomial expression Binomial expression होता है जिसमें two term हो Two unlike term Like term हमें नहीं लिखना है तो हम लिख देंगे 2A plus 3B देखें यहाँ पे हम 2A plus 3A नहीं लिख सकते क्योंकि यह दोनों add होके one term बन जाएंगे इसी लिए हम unlike term लिखेंगे इसी तरह हम monomial में one term वाले को और trinomial में three terms वाले को लिख देंगे अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपको maths के कोई भी work sheet करने है सारे वाकसीट के वीडियो मेरे चैनल पे अवलेवल हैं आप जाके देख सकते हैं अगर आपको हिंदी के भी question answer करने है तो उसके भी वीडियो मेरे चैनल पे अवलेवल हैं कर देख सकते हैं